तो अभी क्या है, रूल काफ़ी स्ट्रिक्ट है, मतलब इतना अच्छा वेदर मैंने आज तक अभी देखा नहीं Goa का।
हम्म। फर्स्ट टाइम हमने ऐसा इतना प्लीजेंट वेदर Goa में देखा है।
तो New Year आने वाला है और आज मुझे लगा कि ये चीज़ें अपडेट ज़रूर देने चाहिए, क्योंकि अभी भी मेरे पास बहुत ऐसी क्वेरीज आ रही हैं कि बॉर्डर पे रिलेटेड एंट्री के लिए, और अगर फ़्लाइट से आ रहे हैं तो एंट्री कैसे है, ट्रेन से एंट्री, New Year पे चेंज तो नहीं हुआ। तो हमने सोचा कि एक अपडेट देते हैं और साथ साथ हम अपडेट देंगे यहाँ की सिचुएशन का, अभी कैसी चल रही है, कैसा क्राउड है और प्लस कैसा वेदर है। काफ़ी लोग वेदर के बारे में भी पूछ रहे हैं कि Goa का वेदर कैसा है।
हाँ।
तो मैंने सोचा कि इसका भी एक अपडेट वीडियो बना के डालते हैं कि New Year पे कैसे हालात रहने वाले हैं और क्या-क्या गाइडलाइंस हैं Goa के लिए specially. So welcome back to channel guys and start करते हैं आज का व्लॉग। तो सबसे पहले जो स्टार्टिंग करते हैं वो करते हैं कि Goa Entry गाइडलाइन क्या है, Goa में आप आ रहे हो तो क्या गाइडलाइंस हैं, चेंज हुई है New Year के लिए या नहीं हुई, क्योंकि काफ़ी लोग इस चीज़ से घबराए हुए हैं कि अभी New Year आ गया तो क्या कोई अपडेट है, काफ़ी कमेंट आ रहे हैं। तो मैं सोचा कि एक ये वीडियो बनता है उनके लिए, सभी के लिए।
हम्म।
तो Goa Entry गाइडलाइन जो है, अगर आप आ रहे हो बाई फ्लाइट तो सेम है जो पहले थी, मतलब या तो आपको डबल डोज का सर्टिफिकेट लगा हुआ हो, पंद्रह दिन से पहले हो तो आपको एंट्री मिलेगी आराम से। अगर वो नहीं है आपके पास डबल डोज सर्टिफिकेट या सिंगल डोज भी सर्टिफिकेट है तो आपको आरटीपीसीआर या रैपिड रिपोर्ट या फिर एंटीजन टेस्ट, कोई सा भी एक टेस्ट आपको करा के लाना है।
एंटी
हाँ, एक, एक डोज की रिपोर्ट है अगर तो तब भी आपको करा के लेके आने हैं।
तो अभी बात करते हैं ट्रेन से आ रहे हो या तो रोड Travel कर रहे हो, तो दोनों में भी चीज़ें सेम हैं। अगर आपको दो डोज लगे हुए हैं, पंद्रह दिन हो गए हैं दोनों डोज लगे हुए, तो आप आ सकते हो without any negative report.
हाँ। हम्म।
But अगर आपकी दोनों डोज लगी हैं, अभी पंद्रह दिन नहीं हुए हैं, या फिर आपको एक डोज लगी है या आपको एक भी डोज नहीं लगी है, तो फिर आपको कोई भी नेगेटिव रिपोर्ट लेके आनी है जो आईसीएमआर से अप्रूव्ड हो, like RTPCR, antigen, rapid, कोई सी भी एक रिपोर्ट लेके आनी है।
हाँ।
सेवेंटी टू आवर्स से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए। इन केस आप चाह रहे हो कि नहीं, आप थोड़ा दूर से Travel कर रहे हो, आपको सेवेंटी टू आवर्स से ज़्यादा लग जाएंगे, तो यहाँ आके अराइवल पे भी आप टेस्ट करा सकते हो।
हाँ, उसमें क्या थोड़ा सा टाइम लगेगा आपका, हो सकता है एक घंटा वेट करना पड़े, दो घंटे वेट करना पड़े, ये टाइम आप उसमें एज्यूम करके चलना।
हाँ। हाँ।
और उसका जो चार्ज है, अगर एंटीजन टेस्ट की बात बताऊं मैं तो टू सेवेंटी फाइव चार्ज हो रहा है आजकल, जो रेलवे स्टेशन पे हो रहा है।
हम्म।
एयरपोर्ट पे कितना हो रहा है वो अभी मैं नहीं कंफर्म हूँ उसके लिए, और रोड Travel पे भी सेम ही चार्ज हो रहा है।
और बच्चों का भी एक बार लोगों में ना बहुत कंफ्यूजन है कि मतलब बच्चों का कैसे करना है। तो अगर आपका बच्चा पाँच साल से छोटा है तो फिर तो आप रिस्क ले सकते हो कि विदाउट टेस्ट आ जाओ, या मतलब अगर पूछेंगे तो पूछेंगे, नहीं पूछेंगे तो कोई बात नहीं।
हाँ। हाँ।
बट अगर बच्चा उससे बड़ा है, छः सात साल जितना भी, फिर ऊपर जितना भी बड़ा है, तो क्या करो, नेगेटिव रिपोर्ट लेके ही आओ।
तो अभी क्या है, रूल काफ़ी स्ट्रिक्ट है।
हम्म।
जैसे भी आप एंटर कर रहे हो तो सबको वो ऑलमोस्ट चेक कर रहे हैं, कोई इक्का दुक्का बच जाए वो अलग बात है, बट ज़्यादातर जो है हर आदमी को बॉर्डर पे वहाँ पे चेकिंग हो रही है और हर आदमी की वो रिपोर्ट वगैरह जो भी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है वो सारे चेक कर रहे हैं।
चेक करें। तो अभी बात करते हैं सेकंड चीज़ कि यहाँ पे गाइडलाइंस क्या हैं। कई लोगों को है कि नाइट लाइफ एंजॉय कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, because आप New Year या क्रिसमस पे आते हो तो ऑब्वियसली आप चाहते हो कि हम नाइट लाइफ एंजॉय कर पाएँ।
हाँ।
तो नाइट लाइफ आप डेफिनेटली एंजॉय कर पाओगे। यहाँ के जो सीएम है उन्होंने साफ साफ बोला है कि हमें सेलिब्रेशन में कोई रोक नहीं लगानी, बस आप सब लोग रूल्स फॉलो करो। रूल्स मतलब मास्क पहनो, भीड़ में जाने से थोड़ा सा बचो और सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन रखो।
सोशल डिस्टेंस।
तो देखो क्या होता है, सोशल डिस्टेंसिंग तो बहुत पॉइंट पे मुश्किल हो जाती है जहाँ पे भीड़ होता है, पर मास्क ज़रूरी ज़रूरी पहनो। तो बस यही है, अदरवाइज़ कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं है, कोई नाइट कर्फ्यू नहीं है, कुछ भी नहीं है यहाँ पे।
हाँ। हाँ, बस कुछ चीज़ें लिमिटेड करी हैं, जैसे क्या जो ये हो गए बीच साइड जो डीजे पार्टी वगैरह होती थी वो थोड़ा म्यूजिक वगैरह इन
उनका थोड़ा सा लो रखने का बोला है कि एक लिमिट तक आप हाई कर सकते हो, उससे ज़्यादा हाँ हाँ, because जो आसपास के रेजिडेंट्स होते हैं उनको प्रॉब्लम ना हो, इसलिए।
हाँ। सो that noise पोल्यूशन नहीं हो। हाँ।
बाकी आ, हम तो इधर बहुत मतलब लाउड तो बजाते नहीं है म्यूज़िक, साउथ Goa में तो ऑब्वियसली नॉर्मल ही रहता है।
हाँ बिल्कुल। तो बस यही थोड़ी सी चीज़ें हैं जो फॉलो करनी पड़ेंगी आपको अगर आप New Year पे इधर आ रहे हो तो। बाकी कोई नाइट कर्फ्यू नहीं है, कोई लॉकडाउन अभी तक ऐसा कुछ नहीं है, ना ही कोई न्यूज़ ऐसा। तो ये तो हो गई सारी गाइडलाइन से रिलेटेड चीज़ें। और जैसे कि मैं अगर एग्जांपल बताऊं, मैं भी रात को दो बजे, एक बजे, बारह बजे मैं बाहर निकलता हूँ और डेली घूम रहा हूँ अभी तो, क्योंकि मुझे यहाँ पर आना पड़ता है, चेक इन कराना है, चेकआउट कराना। तो हमारे जो भी गेस्ट आ रहे हैं नाइट में टैक्सी से आ रहे हैं या फिर अपनी सेल्फ ड्राइव कार से आ रहे हैं या जिससे भी आ रहे हैं, उन्हें कोई ना तो पुलिस वाला कहीं पर रोक रहा है, ना ही कहीं पर उनको कोई ऐसी परेशानी हो रही है कि भाई क्यों रात में घूम रहे हो या ऐसा कुछ है। तो ये अगर ऐसी कुछ अफवाह आपने सुनी है तो ऐसा कुछ नहीं है फ़िलहाल तो। और अब बात करते हैं हम वेदर की। तो वेदर तो अभी यहाँ पे बड़ा अच्छा हो रखा है, मतलब इतना अच्छा वेदर मैंने आज तक अभी देखा नहीं Goa का।
फर्स्ट टाइम हमने ऐसा इतना प्लीजेंट वेदर Goa में देखा है।
हाँ, प्लीजेंट बोले तो नाइट में जो है अच्छी ठंड हो रही है। अच्छी ठंड मतलब आपको फ़ैन नहीं चलाने की ज़रूरत।
हाँ,
साउथ की साइड की बता रहा हूँ, नॉर्थ साइड थोड़ा सा आपको गर्म मिलेगा क्योंकि उधर थोड़ा सा पोल्यूशन भी ज़्यादा है।
ज़रा हाँ, पोल्यूशन ज़्यादा है, पेड़ कम है, पॉपुलेशन भी ज़्यादा है, तो इन सब चीज़ों का फ़र्क वेदर पे पड़ता ही पड़ता है।
हम्म। हाँ। हाँ, तो ये सारी चीज़ें हैं। उधर थोड़ा सा आपको लगेगा कि हाँ गर्मी है, थोड़ा सा हीट है, पब्लिक ज़्यादा है, सबसे बड़ी चीज़ है क्राउड ज़्यादा है, तो बॉडी का टेम्परेचर भी मैटर करता है कई बार।
और इधर की तरफ तो बिल्कुल बढ़िया है, कूल है। दिन थोड़े से गर्म मिलेंगे आपको। दिन गर्म मतलब जैसे कि अभी अच्छी धूप निकली हुई है, पीछे आप देख रहे होगा केले के पेड़ों पे। तो अगर बीच साइड जाओगे तो उस टाइम वहाँ पे थोड़ी सी ह्यूमिडिटी, थोड़ा सा गर्मी लगेगी। दिन में एसी की ज़रूरत पड़ती है कई बार, अगर आप पूरा दिन एंजॉय करना चाह रहे हो अपने रिजॉर्ट पे। बाकी और तो Goa आराम से आओ, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और अगर फिर भी कोई आपके डाउट्स है तो आप कमेंट करके हमें बताना, जो भी डाउट्स होंगे, या फिर आप मुझे Instagram पे भी मैसेज कर सकते हो। तो जो भी जितना पॉसिबल होता है मैं उतना आपको रिप्लाई देता हूँ। आजकल कमेंट्स के रिप्लाई थोड़े कम हो गए बिकॉज मैं बिजी हो गया हूँ अपने कॉटेज पे। तो कॉटेज के पीछे ही खड़े हैं और ये अपना खेत भी दिखा देता हूँ साथ ही। तो ये अपने खेत और पानी दे दिया है आज इन्हें। कल पानी नहीं लगाया पाए थे क्योंकि कल थे हम बिजी पूरा दिन। और अभी अच्छे से जम रहे हैं सब चीज़ें, तो बस यही अच्छी चीज़ है। ये सरसों पूरी जम गई उधर की तरफ, और अभी इधर की तरफ ना हम खोद नहीं पा रहे, अभी टाइम नहीं मिल पा रहा। एक्चुअली काफ़ी बिजी चल रहा हूँ मैं यहाँ पे काम में cottage's पे। तो आज हुए हैं कुछ चेकआउट्स सुबह सुबह, तो क्लीनिंग चल रही है अभी, वही काम में लगे हुए हैं सब। और थोड़ा सा देख रहे हैं हम भी कि कैसी क्लीनिंग हो रही है। क्लीनिंग पे हम ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं अभी के क्लीनिंग में कमी नहीं होनी चाहिए कुछ भी, सफाई अच्छे से होनी चाहिए पूरे रूम के अंदर से। तो गाइज़ ये थे अपडेट अभी रिसेंटली क्या सिचुएशन है और New Year पे क्या सिचुएशन रहने वाली है उसके लिए। एंड फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो हम शाम को आएंगे लाइव पाँच बजे, क्योंकि आज है संडे, तो संडे हम पाँच बजे यूजुअली लाइव आते हैं। आप उसे ज्वाइन कर सकते हो हमारे साथ में और वहाँ पे अपनी क्वेरी पूछ सकते हो। तो ज़्यादातर हम वहाँ पे काफ़ी रिप्लाई कर देते हैं। एंड होप करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करके बताना, और सब्सक्राइब भी कर लेना अगर आप पहली बार चैनल पर जुड़ रहे हैं तो। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.